हेलो दोस्तों, मैं Umesh Chandra Mishra RDM intermediate college के ऑनलाइन क्लास में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। मित्रों, आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक ठाक होंगे, पढ़ाई लिखाई भी अच्छे से आप लोगों की चल रही होगी। कोरोना महामारी की इस संकट की घड़ी में हम मिलजुल कर मिल मिलजुल कर काम करेंगे तो यह हम सभी लोगों के लिए बहुत बेहतर है और इसी प्रकार से हम अपने घरों में रहें। कोरोना वायरस से बचने के लिए हम जागरूक रहें, दूसरों को भी जागरूक रखें। एक शिक्षित होने का हमारा यही उत्तरदायित्व है जिसका हमें निर्वहन करना चाहिए। तो दोस्तों, आज हम आप लोगों को कक्षा दस के पाठ तीन द village song नामक कविता को पढ़ाने जा रहे हैं और हम इसी पर आज चर्चा करेंगे। तो अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब करना न भूलें। हमारी हौसला अफजाई के लिए आप इसे लाइक, शेयर और कमेंट भी इसमें करिए। तो यह पाठ Sarojini Naidu के द्वारा लिखा गया था, जिनका जन्म अठारह ईस्वी में कलकत्ता, बंगाल में हुआ था। Sarojini Naidu जो एक बहुत संपन्न परिवार से संबंध रखती थी और उनके पिताजी अघोरनाथ जी चट्टोपाध्याय यह डीएससी थे और Sarojini Naidu पढ़ने लिखने में बचपन में ही बहुत तेज थी। यह एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में भी आगे उभरी। विदेशों में इन्होंने पढ़ाई किया। भारत के भारत छोड़ो आंदोलन में भी इन्होंने हिस्सा लिया। नमक सत्याग्रह आंदोलन में भी ये हिस्सा रही। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल थी। इसके साथ साथ वह एक अच्छी लेखिका, एक अच्छी वक्ता, इनके अंदर कई कई क्वालिटीज इनके अंदर थी। यह एक सशक्त एक राजनेता भी थी, एक राजनीतिज्ञ भी थी और वह एक लेखक भी थी और वह इस पाठ को लिखती हैं। प्रस्तुत पाठ में कवित्री एक गांव के गीत का वर्णन करती हैं, जहां पर एक छोटी सी लड़की जो शादी से पहले अपनी माँ से बात करती है और उसके विचारों का यहाँ पर वर्णन करती हैं, उसकी माँ उससे क्या चाहती है और वह लड़की उनसे क्या चाहती है।
इसी कन्वर्सेशन को, इस पाठ को बहुत ही खूबसूरत ढंग से Sarojini Naidu ने इसे एक पाठ का, एक कहानी का, एक कविता का, एक गीत का रूप दिया है, जिसे हम अपने जीवन में एक आनंदमय तरीके से इसको पढ़ सकते हैं और पढ़ते हैं। तो हम फिलहाल इस पाठ के बारे में चर्चा शुरू करते हैं। Sarojini Naidu जी लिखती हैं कि honey child honey child whither are you going. Honey child, honey का मतलब शहद होता है, आप सभी लोग जानते हैं। तो यहाँ पर हनी का मतलब शहद नहीं, बल्कि अपनी उस एक जो लड़की है, एक माँ अपनी लड़की से बात कर रही है और उसे हनी शब्द से संबोधित करती है, जिसका मतलब एक प्यारा सा शब्द हम कह सकते हैं। उसे प्यारी, प्यारा हनी चाइल्ड का मतलब हम प्यारी बच्ची कह सकते हैं। तो इस प्रकार से हमें प्यारी बच्ची कहने में कोई संकोच नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो माँ कहती है कि प्यारी बच्ची, प्यारी बच्ची, whither are you going, whither मतलब वेयर मतलब कहाँ, आर हो यू तुम गोइंग जा रही हो। प्यारी बच्ची, प्यारी बच्ची, तुम कहाँ जा रही हो। और वुड क्या यू तुम कास्ट बिखेर दोगी your jewels अपने गहनों को, आल संपूर्ण टू the bridges हवाओं में, ठंडी हवाओं में ब्लोविंग बहती हुई। माँ अपनी लड़की से, अपनी छोटी सी एक इनोसेंट गर्ल से, एक इनोसेंट चाइल्ड से पूछती है, जिसको अभी सांसारिक जीवन के बारे में ज्ञान नहीं है, उससे पूछती है कि प्यारी बच्ची, प्यारी बच्ची, तुम कहाँ जा रही हो। वुड क्या यू तुम कास्ट बिखेर दोगी your jewels अपने गहने को आल पूरे टू the bridges ठंडी हवाओं में ब्लोइंग बहती हुई, बहती हुई ठंडी हवाओं में क्या तुम अपने पूरे गहने को बिखेर दोगी। क्या जो तुम्हारे पूरे गहने हैं, संपूर्ण गहने हैं, क्या तुम उसे बहती हुई ठंडी हवाओं में बिखेर दोगी। तो और आगे कहती हैं वुड you leave, would क्या यू तुम लीव छोड़ दोगी the mother उस माँ को, क्या तुम उस माँ को छोड़ दोगी हु जिसने आन गोल्डन ग्रेन मतलब सुनहरी अनाजों से हाइज फेड, फेड मतलब फीड का तीसरी अवस्था है, जिसका मतलब फीड मतलब खिलाना, मतलब खिलाए गए यू तुम्हें। क्या तुम अपनी माँ को, अपनी the mother मतलब उस माँ को छोड़ दोगी जिसने जिसने तुम्हें सुनहरे अनाजों से खिलाया है, अर्थात जिस जिसने तुम्हारा पालन पोषण किया है, प्यारी बच्ची, क्या तुम उसे छोड़ दोगी? और वुड, क्या यू तुम ग्रीव, क्या तुम दुख दे दोगी द लवर, उस प्रेमी को, हु जो इज राइडिंग फोर्थ, जो आगे आ रहा है, टू वेड यू, तुमसे शादी करने के लिए। और क्या क्या तुम उस प्रेमी को दुख दोगी जो तुमसे शादी करने के लिए आ रहा है? यहाँ माँ और बेटी के सुंदर कन्वर्सेशन का वर्णन है, जो बेटी अपने मतलब जिस बेटी की शादी होने वाली है और वह अब भी दुनिया के संसार के इन बंधनों से पूरी तरह मुक्त है, और उस बेटी से माँ प्रश्न पूछती है और कहती है कि हे प्यारी बच्ची, मेरी, मेरी प्यारी बच्ची, तुम कहाँ जा रही हो? क्या तुम अपने पूरे गहने को बहती हुई हवाओं में बिखेर दोगी? क्या तुम अपनी उस माँ को छोड़ दोगी जिसने तुम्हें सुनहरे अनाजों से खिलाया है? और क्या तुम अपने उस प्रेमी को दुख दोगी जो तुमसे शादी करने के लिए आ रहा है? राइड मतलब यात्रा करना, मतलब किसी घोड़े वोड़े पर यात्रा करना, जिस ऐसे ही ऐसे सवारी की यात्रा करना जिसके दोनों तरफ हम पैर करके यात्रा करते हैं, जैसे घोड़ा हुआ या मोटरसाइकिल हुई, साइकिल हुई, ये सब राइड में आते हैं। जबकि ड्राइव जैसे कार में, ट्रेन में, कार में हम चलते हैं तो वो ड्राइव होता है, ट्रेन में तो ट्रेवलिंग होता है। तो would you grieve the lover, क्या तुम उस प्रेमी को धोखा दोगी जो तुमसे शादी करने के लिए आ रहा है? अब वह जो छोटी सी लड़की है वह अपनी माँ को उत्तर देती है और कहती है कि मदर माइन, मदर माइन, हे मेरी माँ, to the wild forest, to को के लिए, द विल्ड फॉरेस्ट जंगलों के लिए आई मैं एम हूँ गोइंग जा रही हूँ, मैं जंगलों को जा रही हूँ, अर्थात मैं जंगल की ओर जा रही हूँ। हे मेरी माँ, मैं जंगल की ओर जा रह, जा रही हूँ। वेयर जहाँ, अपान द चंपा बाग्स, जहाँ चंपा की डालियों पर, चंपा की शाखाओं पर, द चंपा बर्ड्स, चंपा की, चंपा फूल एक प्रकार का होता है, चंपा की कलियां आर ब्लोइंग मतलब खिल रही हैं। वह जो लड़की है वह लड़की एकदम अभी एकदम अनजान बच्ची है और वो कहती है अभी वह संसारिक जीवनों से वह पूरी तरह मुक्त है। वो कहती है कि हे मेरी माँ, मैं जंगलों को जा रही हूँ जहां पर चंपा की शाखाओं पर चंपा की कलियां खिल रही हैं। और to the koel haunted river island Isles और to the koel haunted river isles और टू को द कोयल हांटेड मतलब कोयल की आवाज़ से भरे हुए रिवर आइजल्स मतलब नदी के टापू की ओर जा रही हूँ। और मैं कोयल की आवाज़ से भरे हुए नदी के उस टापू की ओर जा रही हूँ। वेयर जहाँ लोटस लिलीज, जहाँ पर कमलिनियाँ ग्लिसेन मतलब चमकती हैं। और हे मेरी माँ, मैं जंगलों को जा रही हूँ जहाँ पर चंपा की शाखाओं पर चंपा की कलियाँ खिल रही हैं और जहाँ नदी के टापू पर कोयल की आवाज़ है और मैं उस स्थान को जा रही हूँ जहाँ पर कमलिनियाँ चमकती हैं। और the voices of the fairy folk are calling me, the voices आवाज़ें ऑफ़ the fairy folk परी लोगों की आर कॉलिंग बुला रही हैं मुई मुझे। और मुझे परी लोगों की फाल्क मतलब लोग होता है, जो परियाँ हैं उन परियों की आवाज़ें मुझे सुना बुला रही हैं। ओह अरे लिसन सुनो, वो कहती है अरे सुनो मुझे परियों की आवाज़ें बुला रही हैं। फिर माँ कहती है हनी चाइल्ड हनी चाइल्ड, प्यारी बच्ची प्यारी बच्ची, the world is full of pleasure, the world यह संसार इज़ है फुल ऑफ़ भरा हुआ है प्लेजर प्रसन्नता से। हे प्यारी बच्ची यह संसार प्रसन्नता से भरा हुआ है। ऑफ़ ब्रिडल सॉन्ग्स वैवाहिक गीतों से एंड क्रीडल सॉन्ग्स और जातीय गीतों से, जातिगत गीतों से। हे प्यारी बच्ची यह पूरा संसार प्रेम से प्रसन्नता से भरा हुआ है और यहाँ पर वैवाहिक गीत हैं और जातिगत गीत हैं। एंड और सैंडल सेंटेड लेज्यूर, और सैंडल मतलब चंदन सेंटेड से युक्त, इत्र से युक्त लेज्यूर। लेज्यूर का मतलब होता है आराम, आराम का मतलब वहाँ जो फैला एक आनंद है उस आनंद के लिए यहाँ पर लेज्यूर शब्द का प्रयोग है। और यहाँ पर जो मतलब शादी के एक पूरे मंडप का, एक शादी के पूरे माहौल का यहाँ पर माँ वर्णन कर रही है, मतलब उसकी शादी जस्ट होने ही वाली है। और वो कहती है कि हे मेरी प्यारी बच्ची यह संसार प्रसन्नता से भरा हुआ है और यहाँ पर मतलब कि यह संसार जातीय गीत और वैवाहिक गीतों की प्रसन्नता से भरा हुआ है और यहाँ पर एक चंदन की खुशबू बिखरी हुई है और इस पर और मतलब चंदन की खुशबू से, वैवाहिक गीतों से और जातीय गीतों की प्रसन्नता से यह संसार भरा हुआ है। और your bridal robes, और तुम्हारे जो वैवाहिक रोब्स कपड़े हैं, आर हैं इन the loom हथकरघे में, अर्थात उनकी बुनाई हो रही है, वो सिले जा रहे हैं। लूम मतलब हथकरघा, जहाँ पहले जब आज आधुनिक सुविधाएँ नहीं थी तो इस प्रकार से हथकरघे हुआ करते थे, जहाँ लोग अपने हाथों से कपड़े सिलते थे, बुनते थे और कपड़ों की इसी प्रकार से तो कपड़ों को तैयार किया जाता था। तो वहाँ पर माँ कहती है कि तुम्हारे जो वैवाहिक कपड़े हैं वो हथकरघे में हैं और सिल्वर वो चांदी के रंग के हैं एंड सेफरन और और केसरिया रंग के ग्लोइंग मतलब चमक रहे हैं। तुम्हारे वैवाहिक कपड़े जो चांदी और केसरिया रंग के चमकीले कपड़े हैं, वे हथकरघे में हैं। और योर ब्रिडल केक्स और तुम्हारी जो वैवाहिक केक्स रोटियाँ हैं, आर हैं ऑन the hearth मतलब तंदूर में है, भट्ठी में है। और तुम्हारे वैवाहिक कपड़े मतलब कि तुम्हारे वैवाहिक जो रोटियाँ हैं, जो बारात, बारातियों को खिलाए जाने के लिए जो रोटियाँ बनी हुई हैं, वे तंदूर में हैं, अर्थात वे भट्ठी में हैं, वो बन रही हैं, वो पक रही हैं। तुम्हारी वैवाहिक रोटियाँ पक रही हैं। ओ अरे, विदर आर you going, तुम कहाँ जा रही हो? हे बच्ची, तुम कहाँ जा रही हो? यहाँ शादी की पूरी तैयारी हो चुकी है। अब फिर से वह लड़की उत्तर देती है और कहती है कि द ब्रिडल सॉन्ग्स, यह वैवाहिक गीत, and the and cradle songs और जातिगत गीत, यह वैवाहिक गीत और जातिगत गीत हैव रखते हैं कैडेंसिस उतार चढ़ाव ऑफ सारो दुख के। ये वैवाहिक गीत और ये जातीय गीत ये दुख के उतार चढ़ाव को रखते हैं। इनमें दुख का उतार चढ़ाव होता है, इसमें कभी दुख होता है ज्यादा होता है, कभी कम होता है, लेकिन रहता इसमें दुख ही है। तो वो लड़की कहती है कि हे मेरी माँ, ये जो वैवाहिक गीत हैं और जो जातिगत गीत हैं, ये दुख के उतार चढ़ाव को रखते हैं। और the laughter of the sun today, और द लाफ्टर खुशियाँ ऑफ द सन, जो धूप की खुशियाँ हैं, जो मतलब कि धूप जो चारों तरफ फैला हुआ, फैली, फैला हुआ होता है, अर्थात कि जो चारों तरफ फैली हुई जो खुशियाँ हैं टुडे आज की, जो आज चारों तरफ फैली खुशियाँ हैं, द विंड ऑफ डेथ तुम टुमारो, और वह द विंड हवा है ऑफ डेथ समाप्त की, मौत की, टुमारो कल के, वह कल के मौत की स, की हवा है, कल की समाप्ति की हवा है। आज की जो खुशियाँ हैं, आज जो जितनी प्रसन्नता मेरे पास है, वह लड़की कहती है आज जो जितनी प्रसन्नता मेरे पास है, उस प्रसन्नता वह एक कल के, कल के एक समाप्ति की वह एक हवा है।
इस जो वैवाहिक गीत और जातिगत गीत के बारे में माँ तू बोल रही है, वह कल के दुख के उतार चढ़ाव हैं, आज की ये मात्र इतने ही हैं कि ये जो आज की फैली प्रसन्नता है, इस प्रसन्नता का अंत है, ये प्रसन्नता खत्म होने वाली है। इसी प्रसन्नता का वह एक मतलब इसी समाप्ति का वह एक मात्र संकेत है बस, और इससे अधिक कुछ नहीं है। Far sweeter sound, far sweeter sound, दूर जो स्वीटर मधुर साउंड आवाज है, द फॉरेस्ट नोट्स, और उस जंगल के, उस जंगल के नोट्स गीतों का, और जंगल के गीतों का जो एक मधुर आवाज है, वेयर जहां फॉरेस्ट स्ट्रीम्स, जहां पर जंगल की धाराएं आर फॉलिंग गिर रही हैं, और जो आज जंगल के गीतों की एक जो मधुर आवाज है, जहां पर जंगल की धाराएं गिर रही हैं। ओ मदर माइन, हे मेरी माँ, I can not stay, मैं नहीं रुक सकती। The fairy folk are calling, परियों परी लोग बुला रही हैं। वह कहती है कि हे मेरी माँ, मैं उस स्थान को जा रही हूँ जहां पर जंगल की जो धाराएं हैं वे गिर रही हैं, और वे जंगल के गीत की जहां मधुर आवाज है, मैं वहां जा रही हूँ, मैं नहीं रुक सकती, परियां मुझे बुला रही हैं। तो मित्रों, मैं आशा करता हूं आप लोगों को यह पाठ अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। मैं फिर से अगले पाठ के साथ यहां पर फिर उपस्थित हो जाऊंगा। आप सभी लोग इसी प्रकार से हमारे चैनल को देखते रहिए, अपना ढेर सारा प्यार इस चैनल के लिए समर्पित करते रहिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।